Hey guys, welcome back to my YouTube channel and welcome back to another video. आज actually हमारा plan बना है, मतलब मेरा और मेरे डाड़े का plan बना है कि हम लोग जाने वाले हैं एक नई टूवीलर देखने के लिए. अब टूवीलर जो है वो कौन सी लेंगे, कैसे लेंगे, सारी चीज़े में आपको बताऊँगा. अभी फिलाल के लिए मैं सुबह निकला हूँ मेरे काम से, तो हम लोग, मतलब मैं और मेरे डाड़, हम लोग शाम को जाएंगे देखने के लिए कि कौन सी टूवीलर हमारे बजट में है और कौन सी टूवीलर हमारे लिए अच्छी है. So, let's go! All right, तो ये आ गई हमारी new brand bike. अब ये जो bike है, ये है passion plus model, जो की है 2023 का. अब हम लोग ना गाड़ी लेने के हिसाब से नहीं कहते, सिर्फ देखने के हिसाब से गए थे और डैड़ी को ये जो bike है वो पसंद आ गई, तो उन्होंने on the spot ही purchase कर ली. उसके बाद फिर हम लोगों ने एक photo ले ली इस bike के साथ, और फिर इस bike को मैं लेकर आ गया मेरी mom के पास, क्योंकि इस गाड़ी का मुझे mom के हद से पूजा करवानी थी. यहाँ पर यह जो bike है, इसका color है red and black, इसके अंदर तीन colors आते हैं, एक आते ही पूरी black आती है, दूसरा आता है gray and black, और तीसरी आती है यह वाली जो की है red and black, यह रही मेरी mom bike की पूजा करते हुए, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि हमारा purchase करने का कोई भी intention नहीं था, इसलिए हम लोग जो कुछ भी हम लोग बोलते है ना, नारेयल फोड़ना या फिर हार वगरे चड़ाना, यह कुछ भी हमने नहीं किया, मैंने बाद में यह सारी चीज़े आके की, तो यह कुछ इस तरीके से गाड़ी दिखती है, इस गाड़ी की अगर मैं से specifically बात करू, त और यह BS6 वाला मॉडल है, तो यह fuel injector वाला है, carburetor वाला नहीं, इसके बाद अगर मैं instrumental cluster के बात करो, पहला neutral का light आता है, उसके बाद उपर के साड़ आप देखोगे तो आपको indicators के light मिल जाते है, साथी साथ उन दोनों की बीच में आपको मिल जाता है upper dipper वाला light, ठेक है, अभी तो मैंने गाड़ी start नहीं किया, इसलिए नहीं दिखेगा, यहाँ पर आपको एक छोटा सा TFT display मिल जाता है, जिसके अंदर आपको fuel gauge, trip और kilometers दिख जाते है, यहाँ पर corner में आपको एक iSmart का button मिलता है, जो कि जिससे कि आप on off कर सकते हो, अब इसका जो use है यह traffic में हो होता है, वो मैं आपको आगे बता हूँगा, साती सात उपर की तरफ अगर आप देखोगे, तो आपको मिल जाता है check engine light वाला button, और साती सात उसके side में आपको मिल जाता है side send का button, तो इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि यह iSmart का क्या feature है, यहाँ पर अगर आप लोग ताकि मैं आपको दिखा सको इसका special feature, यहाँ पर मैंने गाड़ी को on कर दिया है, आप देख सकते हो clearly, तो अभी क्या होगा, 5 seconds बाद ना गाड़ी अपने आप बंद हो जाएगी, जो कि आपकी गाड़ी neutral में होनी चाहिए, mostly हम लोग ट्राफिक में गाड़ी को neutral पे लगते ह ठीक है, neutral में जैसे ही गाड़ी रहेगी, अपने आप गाड़ी off हो जाएगी, अब off कैसे होगी आपको सारी चीज़े में बताता हूँ, मैंने गाड़ी start करके रखी होगी, आप sound भी सुन सकते हो, तो यहाँ पर जैसे ही गाड़ी off हो जाएगी, वहाँ पर आप देख सकते ह जो I3S का symbol आचुका है, अब वो blink करेगा, जैसे ही blink करेगा, मैं मुझे कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ कलच दबाना है एक बार, ठीक है, मैं कलच दबाऊंगा, और गाड़ी अपने आप start हो जाएगी, तो यह feature आपको traffic में बहुत ज़्यादा useful होता है, और बह intention यह था, कि यह bike मेरे ले भी suitable हो, और मेरे डाड़ के लिए suitable हो, मतलब उन्हें चाहे तो हो लेके चले जाएगे, मुझे चाहे तो मैं लेके जाओंगा, अगर मैं मेरे हिसाब से bike लेता, heavyweight वाली, तो वो डाड़ को suitable होती, साथ यह जो bike है, यह city के लिए और highway के लिए, दो के लिए बहुत ही जाद़ सुटेब हो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक कीजिए, बहुत है, सब्सक्राब कीजिए, होप यह सी निमाने शोड़े, तिल देन टेक केर, बाबाई!